नमस्कार, मैं उषी साहू और आप देख रहे हैं AFC Today News. 21 दिन के लॉकडाउन के आज तीसरे दिन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ कम्युनिटी किचन के निरीक्षण करने पहुंचे। आपको बता दें कि इस लॉकडाउन के चलते गरीब तबके के लोगों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, जिसकी एक अच्छी पहल देखने को मिली है। नगर निगम और जिला प्रशासन ने 12 कम्युनिटी किचन का निर्माण कराया है। ये कम्युनिटी किचन गरीब तबके के लोगों को खाना मुहैया कराएगा। सीएम योगी जियामऊ में स्थित नगर निगम कल्याण मंडप के कम्युनिटी किचन पहुंचे, जहां पे उन्होंने साफ सफाई और खाने की गुणवत्ता की जांच की। आज हरियाणा से अपने घर की ओर जाते करीबन 20 मजदूर लखनऊ पहुंचे, जहां उन्हें कई दिक्कतों का सामना करना पड़ा। पुलिस कर्मचारियों ने भी उनकी मदद करी। आइए देखते हैं इस पे खास रिपोर्ट।
मैं बनारस से आ रहा हूँ। बनारस से गोरखपुर तक आया, गोरखपुर से फिर कानपुर होते हुए लखनऊ तक पहुँचा हूँ। पैदल चलना मैं लखनऊ तक, कानपुर से लखनऊ चलना पड़ा।
हरियाणा से हम डी से आए हैं।
ये तो था लखनऊ का हाल। आइए चलते हैं कानपुर, जहां पर लॉकडाउन के तीसरे दिन सरकार और जनता को काफी जद्दोजहद करनी पड़ रही है। स्थिति गंभीर है। इसकी खास रिपोर्ट देंगे हमारे संवाददाता निखिल शुक्ला। आइए देखते हैं उनकी रिपोर्ट।
जी ओशी, आपको बताते चलें कि लॉकडाउन के बाद शहर में अब मलेरिया और तमाम ऐसी बीमारियों का भी खतरा लोगों के दिल में बैठ रहा है। चूँकि नगर निगम द्वारा सफाई सिर्फ कागजों पर करी जा रही है, शहर के कुछ ही एरिए ऐसे हैं जिनको सैनिटाइज करा गया है। और इस वक्त हम खड़े हुए हैं कानपुर नगर के डिप्टी पड़ाव इलाके में। आप देख सकते हैं मेरे पीछे किस तरह से सुअर और तमाम गंदगी यहाँ पे फैली हुई है। हालांकि लोगों से हमने बातचीत करी तो कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि साहब लगातार लॉकडाउन से हमें रोज़मर्रा की ज़िंदगी में काफ़ी दिक्कतें आ रही हैं। जो खास करके कमाने खाने वाले लोग हैं उनके जनजीवन पे कहीं ना कहीं बहुत व्यापक असर इस चीज़ का पड़ रहा है। कैमरामैन गोलू गुप्ता के साथ निखिल शुक्ला, AFC Today, Kanpur.
धन्यवाद निखिल। जाते जाते आप सभी दर्शकों से एक निवेदन करना चाहती हूँ कि सरकार आपकी दुश्मन नहीं है। कृपया उनका सहयोग करें, घर में रहें, सुरक्षित रहें। अभी की खबर में बस इतना ही। आगे की खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें और देखते रहें AFC Today News.